आप भी प्रेग्नेंट हैं? कभी कभी आपको भी ऐसा लगता है कि अभी आप बैठी हैं, सोई हैं या फिर वॉक कर रही हैं तो आपको असहज महसूस होने लगता है, बेचैनी होने लगती है, आपको ऐसा लगता है कि मुझे क्या हो गया, मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा है। काफ़ी आपको घबराहट होने लगती है, बेचैनी होने लगती है। यानी कि कहने का मतलब है कि अगर आप एकाएक आपको बेचैनी, घबराहट महसूस होने लगती है तो ये क्या संकेत देता है आपको पूरी प्रेगनेंसी में। हेलो फैमिली, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक यही है कि आपको प्रेगनेंसी में घबराहट, बेचैनी क्यों होती है, क्या इसका कारण है, इस ये इसका कुछ रीज़न होता है, इसके कुछ केमिकल रीज़न होते हैं जो कि मैं आपको वीडियो में पूरी डिटेल से समझाऊंगी। बट वीडियो को पूरा देखिए, नो स्किप करके देखिए और हमसे जुड़ गए हैं होंगे तो दिल से thank you, अगर नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाइए क्योंकि इस चैनल पे मैं रोज़ एक वीडियो नया अपलोड करती हूँ। और आप प्रेग्नेंट हैं तो आप फीडबैक भी अपना कमेंट बॉक्स में दे, दे दिया करें ताकि जो दूसरे वीडियो देख रहे हैं ना उनको काफ़ी हेल्प मिले। तो फ्रेंड्स, रीज़न क्या होता है? सबसे पहला रीज़न ये है कि आप जब प्रेगनेंसी कंसीव कर लेती हैं ना तो उस समय आपके अंदर ब्लो ब्लड का जो फ्लो है वो काफ़ी तेज़ हो जाता है। इसके बाद आपका जो हार्ट बीट है वो भी काफ़ी, जब ब्लड का फ्लो तेज़ होगा तो हार्ट बीट भी काफ़ी जल्दी जल्दी अपना काम करती है, यानी कि जब काफ़ी जल्दी जल्दी चलती है। तो इससे कभी-कभी क्या होता है ना कि आपका जो बीपी है वो फ्लक्चुअल होने लगता है, कभी हाई होने लगता है, कभी लो होने लगता है। ये सारा सिम्टम्स ब्लड की वजह से होता है। ब्लड जो है आपको भी चाहिए, आपके शिशु को भी चाहिए, तो जो ब्लड की सप्लीमेंट है वो काफ़ी तेज़ गति, तेज़ रफ्तार में अपना काम करना शुरू कर देती है ताकि दोनों लोगों को ब्लड की पूर्ति ब्लड कर सके। तो अगर आपको ऐसा भी कभी-कभी बेचैनी, घबराहट महसूस होती है तो आप इसके लिए क्या करें, आप एक जगह पे आराम से बैठ जाएं और डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज, गहरी गहरी सांस लें, लंबी लंबी सांस लें, लेना शुरू करें। इससे क्या होता है ना कि इससे आपको पाँच या छः राउंड करेंगे ना तो इसमें आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा, आपको घबराहट, बेचैनी महसूस नहीं होगी। अपने सांसों पे आप अपना ध्यान दें कि हाँ मेरे साथ, मतलब मैं अपनी साँसें गिन रही हूँ, तो इससे आपको काफ़ी रिलीफ मिलती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, जब आप प्रेग्नेंट होती हैं ना तो काफ़ी हार्मोनल चेंजेज होते हैं आपके बॉडी में, इससे भी ये सारी चीज़ें होती हैं घबराहट और बेचैनी। इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि अरे मेरे साथ क्या हो रहा है, नहीं। हार्मोनल चेंजेज ये जो होते हैं हार्मोनल चेंजेज चेंजेज ना, ये आपके शिशु को जो है सब सप्लीमेंट देने के लिए होते हैं, उसको जो है सुरक्षित रखने के लिए होते हैं कि आपका शिशु उस हार्मोन की वजह से सेफ रहता है, सुरक्षित रहता है। तो थोड़ा बहुत दिक्कत तो आपको आएगी ही, आती ही है। इसके बाद जो है स्लीप इश्यूज। देखिए फ्रेंड्स, उन माओ से पूछिए जो माँ प्रेग्नेंट है, एक से नौ महीने उनको सोने में कितनी तकलीफ़ होती है। एक माँ ही एक माँ के दर्द को समझ सकती है। और ये जो परेशानी है सोने में इश्यूज है, ये सात आठ नौ मंथ थर्ड ट्राइमेस्टर में आपको काफ़ी ज़्यादा परेशान करती है। आप काफ़ी ज़्यादा इससे परेशान हो जाएंगी कि आठ से दस घंटे आपको नींद लेना ही मुश्किल हो जाएगा। कभी बेबी किक कर रहा है, कभी इधर दर्द हो रहा है, कभी इधर पेन हो रहा है, काफ़ी आपको बहुत समस्या आती है। तो इससे भी अगर ऐसा है आपको तो थोड़ा सा वॉक करिए, अपने शरीर को थोड़ा सा, अपने बॉडी को थकाइए जी, जिससे कि आपको अच्छी नींद आने में मदद मिले। हल्दी वाला दूध लीजिए, केसर वाला दूध लीजिए, काफ़ी सारा मैंने वीडियो बनाया है, उसको भी आप चेकआउट कीजिए। इसके बाद आपको एक और इशू होती है। देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है कि आपने किसी को सुन लिया कि या फिर किसी कोई वीडियो देख लिया कि देख लिया कि अरे ये चीज़ खाने से ये परेशानी हो जाती है, ये चीज़ मुझे नहीं खाना चाहिए, या फिर किसी का बातें सुन लिया कि अरे ये चीज़ करने से उसको ये परेशानी थी। यानी कि कहने का मतलब है निगेटिव थॉट। निगेटिव थॉट आपको लाना नहीं है अपनी पूरी प्रेगनेंसी में। अगर ऐसा आप काम करेंगी तो आपको ही डिस्टर्ब होगा। देखिए वो प्रेजेंट में आपको काम आएगा, बिल्कुल नहीं आने वाला है वो प्रेजेंट में काम, आपके काम तो बिल्कुल नहीं आने वाला। उन पे बीता है तो बीत गया, उनका ख़त्म हो गया, उनका क्या सिचुएशन रहा होगा वो तो आप भी नहीं जानती हैं। तो उनकी बातों को क्यों लेके अपना दिमाग ख़राब कर रहे हैं।
और
ऐसे समाज में बहुत सारे लोग होते हैं। अभी सुनेंगे कि अरे आप उनकी बहू हैं, प्रेग्नेंट हैं, तो आपके घर आ जाएंगे और अनाप शनाप आपको निगेटिव एडवाइस देने लगेंगे। तो आपको उनको बिल्कुल नहीं सुनना है। आपको प्रेजेंट में काम नहीं आना है तो चुटकी बजाइए और उसको दूर करिए, क्योंकि आपके प्रेजेंट में काम आने वाला ही नहीं है। उस चीज़ से आपको दूर दूर तक कोई मतलब नहीं है। तो निगेटिव थॉट नहीं लेने हैं। इसके लिए थोड़ा सा आप मेडिटेशन कर सकती हैं, जिससे कि आपको अपने निगेटिव थॉट पे कंट्रोल रहेगा। इसके बाद ये सारे तो हो गया रीज़न। अब इसका सोल्यूशन ढूंढते हैं कि इसका सोल्यूशन क्या है।
सबसे पहले तो आपको एक केला रोज़ खाना है, एक बनाना अपने डाइट में रोज़ लेना है। इसमें कैल्शियम पोटेशियम बहुत ज़्यादा होता है, जो कि आपका जो मूड है ना उसको ठीक, स्ट्रेस को, स्ट्रेस लेवल को ठीक करने में आपको काफ़ी हेल्प करेगा। इसके बाद चॉकलेट, डार्क चॉकलेट जो आती है ना उसको भी आप खाइए, ये भी स्ट्रेस लेवल को काफ़ी कम करता है। इसमें भी जो है पोटेशियम बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है, तो आपको इसको भी लेना चाहिए। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है कि जब आपके बॉडी में, जब आप एक फर्स्ट ट्राइमेस्टर में रहेंगी तो अगला चेंजेज आएगा, सेकंड ट्राइमेस्टर में रहेंगी तो कुछ और चेंजेज आएगा, थर्ड ट्राइमेस्टर में आएंगे तो कुछ और आएगा।
चेंज।
ये आता ही है, हर महिला को आता है, तो आपको भी आएगा। तो इसके लिए आप अपने आप को पहले से ही प्रिपेयर कर ले, और जो भी माइंड में सवाल आते हैं तो हम आपके लिए बैठे हैं, आपके हर सवाल का जवाब देने के लिए आप मेरे वीडियो पे कमेंट कर सकती हैं, या फिर आप यूट्यूब पे कोई भी सर्च, कोई भी टॉपिक को सर्च करके और देखिए कि क्या सही है क्या गलत है। बट आपको एक चीज़ यूट्यूब पे ख्याल करना है कि कहीं झूठ भी है कहीं सच भी है, लेकिन जो राइट है उसी को आपको अपने अंदर अपने दिमाग में बैठाना है, गलत बातों को नहीं बैठाना है। इसके अलावा आप अपने हस्बैंड से कोई बात शेयर कर सकती हैं। इसके बाद बहुत सारी चीज़ें हैं, अपने फैमिली से शेयर कर सकती हैं और अपनी माँ, माँ है उनसे शेयर कर सकती हैं जो आपके काफ़ी क्लोज हैं। इससे क्या होता है कि आपका दिमाग जो है, माइंड जो है ना, अच्छा से फ्रेश होता है, अच्छा रहता है।
इसके बाद आप अपने डॉक्टर से बात करिए कि आपके साथ क्या-क्या हो रहा है, लेकिन आपको यहाँ पे खुल के अपने डॉक्टर से बात करना है कि आपके बॉडी में क्या-क्या चेंजेज हो रहे हैं, आपके साथ क्या-क्या हो रहा है। देखिए फ्रेंड्स, जब पहली बार एक महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसको कुछ नहीं समझ में आता है। आपके ब्रेस्ट से हल्का फुल्का रिसाव भी हो रहा है तो आप घबराने लगती हैं, अरे ये क्या हो गया, ये कैसे हो रहा है। तो ये सारे चीज़ को अपने डॉक्टर से डिस्कस कीजिए। अगर नहीं डिस्कस कर सकती, शर्म आ रही है, तो आप यूट्यूब पे वीडियो देखिए, हर बात का है सोल्यूशन यूट्यूब पे, इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेटिव वीडियो काफ़ी सारे हैं, उसको भी आप देखिए। इसके बाद आप अपने डॉक्टर से बात करिए, बट यहाँ पे आप अपने डॉक्टर का चुनाव करते समय एक गलती बिल्कुल भी नहीं करिएगा कि डॉक्टर को अच्छे से चुनाव करिएगा। देखिए, एक जो अच्छा डॉक्टर रहता है ना, वो डिलीवरी, आपको डिलीवरी अपने डॉक्टर के पास ही करवानी है, ये बात समझिए। तो अच्छा डॉक्टर से अच्छे डॉक्टर का चुनाव करेंगी तो उसका ये देखिए, उसका पूरा इतिहास भूगोल आप चेक कीजिए, खगोलिए कि उसके अंदर नॉर्मल डिलीवरी ज़्यादा होती है या सीजर। अगर नॉर्मल डिलीवरी ज़्यादा होती होगी तो ही वहाँ जाइएगा, वरना आप नहीं जाइएगा, नहीं तो आपको सीजर डिलीवरी का जो है समस्या है उसको झेलना पड़ेगा। इसके बाद हल्का फुल्का आप मेडिटेशन करिए, इससे भी आपको काफ़ी रिलीफ मिलती है घबराहट और बेचैनी में। अगर घबराहट बेचैनी आपको बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत परेशानी हो रही है, तो आप अपने डॉक्टर से भी संपर्क करिए इसके बारे में। I hope कि सारा बात समझ में आया होगा। समझ में आया तो एक लाइक, एक सब्सक्राइब, एक कमेंट ज़रूर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.